अमर्वाडा उप्चुनाव में बीजेपी की जीत के बाद अप्शोपुर की विज्यपुर सीट को लेकर सियासी गहमा गहमी बढ़ गई है विज्यपुर सीट से कॉंग्रेस विधायक रामनिवास रावत बीजेपी में शामिल हो गए एक सप्ता पहले उन्हें मोहन यादव की कैबिनेट में मंत्री बना दिया है मोहन यादव की कैबिनेट में जगह मिलने के बाद यह तै माना जा रहा है कि विज्यपुर में होने वाले उप्चुनाव में बीजेपी के उमीदवार रामनिवास रावत होंगे इसी बीच इस सीट पर बगावती तेवर भी देखने को मिल रहे हैं BJP के सीनियर नेता और पूर्व विधायक सीताराम आदिवासी ने पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और टिकट की दावेदारी पेश की है पूर्व विधायक सीताराम आदिवासी ने पार्टी को उप्चुनाव से पहले ही चेतावनी दे दी है। आदिवासी सुमदाए में अच्छी पकड रखने वाले सीताराम आदिवासी का यह बयान बीजेपी और रामनिवास रावत के लिए मुश्किले पैदा कर सकता है। विधायक सीताराम आदिवासी ने पार्टी को धम की भरे अंदाज में कहा है कि यदि विज्यपुर विधानसभा सीट से मुझे टिकट नहीं दिया गया तो मैं कॉंग्रेस में भी चला जाओंगा। मेरे कॉंग्रेस में जाने से भाजपा को बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। बता दे कि सीताराम आदिवासी की पहचान जमीनी नेता के तौर पर है। वह इस सीट से विधानसभा का चुनाव जीत चुके हैं। हालांकि उपचुनाव से पहले सीनियर नेता का यह बयान मुश्किले बढ़ा सकता है। साल 2023 में मध्यप्रदेश में विधानसभा के चुनाव हुए थे। इस चुनाव में विज्यपुर विधानसभा सीट पर कॉंग्रेस के रामनिवास रावत को जीत मिली थी। भाजपा ने रावत के खिलाफ बाबू लाल मिवरा को टिकट दिया था। लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। अब बाबू लाल मिवरा के भी नाराजगी की खबरे आ रही है। फिलहाल उन्होंने पार्टी लाइन के खिलाफ कोई बयान नहीं दिया है। लेकिन सूत्रों को कहना है कि पार्टी के इस फैसले सेवा नाराज बताये जा रहे हैं। मध्यप्रदेश में विधानसभा की दो सीटे रिक्त हैं। बुधनी विधानसभा सीट से शिवराज सिंग चौहान ने इस्तीफा दिया है। वहीं विजपुर में उपचुनाव होना है। हालांकि उपचुनाव के लिए अभी तक चुनाव आयोग ने कार्यक्रम घोशित नहीं किया है।